हेलो फ्रेंड्स, मैं कुक विथ मीना। आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू और ब्रेड से बिल्कुल नया नाश्ता, जो कि आज से पहले आपने कभी भी इस नाश्ते को बना के नहीं खाया होगा। ये एकदम क्रिस्पी और मज़ेदार सा नाश्ता बन के तैयार होता है। इस नाश्ते को आप जल्दी से बना के बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं, या फिर आपके घर में कोई गेस्ट आ गए तो इसे आप जल्दी से बना के तैयार कर सकते हैं।
हमने यहाँ पे इस तरीके से आलू को पतले स्लाइस में काट लिया है। जिस तरह से आलू का भुजिया काटते हो एकदम पतले स्लाइस में, उसी तरीके से हमने यहाँ पे चार आलू को काट लिया है और हमने यहाँ पे आठ ब्रेड ले लिया है।
तो ये ब्रेड और आलू से बना नाश्ता फ्रेंड्स एकदम मज़ेदार सी है। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस किया करें ताकि जो भी मेरी नई वीडियो डले उसकी नोटिफिकेशन आपके तक मिलते रहे।
फ्रेंड्स, आपको जितना बनाना हो आप उतना ब्रेड और इनकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हो। तो ब्रेड को हम साइड में रखेंगे और हमने यहाँ पे आलू
तो फिर चलते हैं फ्रेंड्स इस रेसिपी को बनाने के लिए। आलू को ले लिया है। आलू को हमने पानी में रख दिया था ताकि ये काला ना पड़े। अब हम इसमें कटा हुआ बारीक प्याज ऐड करेंगे। ये हमने इस छोटे साइज़ के तीन प्याज को काट के ले लिया है। इसे हम इसमें ऐड करेंगे। इसे आप बिल्कुल पतले स्लाइस में काटें। और हमने यहाँ पे दो हरी मिर्च को बारीक काट के ले लिया है और थोड़े से हरी धनिया पत्ती को बारीक काट के ले लिया है। हमने यहाँ पे एक छोटा चम्मच साबुत धनिया ले लिया है। इसे हम इस तरीके से मसल के डालेंगे। इस तरीके से करने से फ्रेंड्स ये दो टुकड़ों में हो जाता है, तो इसे हम इसमें डाल देंगे। इसे डालने से इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। और हमने यहाँ पे एक छोटा चम्मच जीरा ले लिया है। जीरा को भी हम इस तरीके से मसल के डालेंगे। इस तरीके से डालने से फ्रेंड इसका फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है। और हमने यहाँ पे आधा छोटा चम्मच अजवाइन ले लिया है, क्योंकि इसे हम बेसन से बना रहे हैं तो इसे डालने से फ्रेंड डाइजेस्ट अच्छी तरीके से होता है, तो इसलिए हम इसमें अजवाइन डालेंगे। तो अजवाइन को भी हम मसल के डालेंगे। आधा छोटा चम्मच हम इसमें चिली फ्लेक्स डालेंगे। आप इसके जगह पे मिर्च पाउडर भी डाल सकते हो। अब हम इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे। एक छोटा चम्मच चिकन मसाला ऐड करेंगे। आप चाहे तो इसके जगह पे गरम मसाला भी ऐड कर सकते हो। हमने यहाँ पे थोड़ा सा थोड़ा सा कसूरी मेथी को मसल के ले लिया है। इसमें हम स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। आधा छोटा चम्मच हम अदरक लहसुन का पेस्ट लेंगे। अब हमने यहाँ पे बेसन ले लिया है, इसे हम थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे। हमने यहाँ पे एक कटोरी बेसन लिया है। अब हम इसे आलू और प्याज में अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें बेसन और ऐड करेंगे। तो फ्रेंड्स, हमने जो बेसन यहाँ पे लिया था एक कटोरी, वो बेसन हम यहाँ पे पूरा ऐड करेंगे। और हम इसी कटोरी से थोड़ा सा पानी ले लेंगे। पानी को आप ज़रूरत के हिसाब से इसमें डालें। हमने लगभग इसमें एक टेबलस्पून जितना पानी ऐड किया है।
तो देख सकते हो फ्रेंड्स, ये पकोड़े के लिए फ्राई होने के लिए बनके तैयार हो गया है। इसे हमें इतना ही गीला गूंथना है। तो देख सकते हो फ्रेंड्स, ये एक दूसरे में चिपक रहा है, तो हमें इसे इतना ही गीला करना है। अब हम इसे साइड में रख देते हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पे ब्रेड को ले लेंगे। हमने यहाँ पे इस तरीके का कटोरी ले लिया है, तो आप भी इसी तरीके से कटोरी लें और ब्रेड को हम इस तरीके से कट करेंगे। तो देख सकते हो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे ब्रेड को इस तरीके से काट के ले लिया है, तो हमें सभी ब्रेड को तरीके से काट लेना है। तो फ्रेंड्स देख सकते हो, हमने यहाँ पे सभी ब्रेड को इस तरीके से काट के तैयार कर लिया है और जो इसका ये कतरन बचा है इसे हम ब्रेड क्रम्ब बना लेंगे। अब हम इसमें एक एक करके हम इस तरीके से ब्रेड लेंगे। और फ्रेंड्स, हमने ये जो आलू का मिक्सचर बना के तैयार किया है इसे हम इसमें इस तरीके से लगा लेंगे। इसे हम इसमें अच्छी तरह से कोट कर लेंगे। तो देख सकते हो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे अच्छी तरह से इसमें कोट कर लिया है। अब हम इसे पीछे के साइड से भी इस तरीके से इसमें हम चिपका देंगे। तो अब हम चलते हैं फ्रेंड्स कढ़ाई के तरफ। कढ़ाई में हमने तेल रख दिया था गर्म होने के लिए, तो तेल गर्म हो चुका है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। अब हम इसे तेल में इस तरीके से रखेंगे। तेल को हमने लो मीडियम पे गर्म किया है। तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। इसी तरह फ्रेंड्स हम बाकी का भी बना के तैयार करते हैं। अब ये नीचे से गोल्डन कलर का हो जाएगा, उसके बाद हम इसे पलटेंगे। इसे हम थोड़ा सा साइड में कर लेंगे और जो बाकी का जगह है उसमें हम दूसरा इसमें और डालेंगे। तो फ्रेंड्स, जिसे मैंने सबसे पहले डाला था वो नीचे से गोल्डन ब्राउन कलर हो गया है, तो इसे हम दूसरे साइड से पलट के फ्राई करेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे ये एकदम गोल्डन कलर का हो गया है। तो उसी तरह फ्रेंड जब ये हो जाएंगे तो इसे भी हम पलट लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये वाला फ्राई हो चुका है, इसे हम निकाल लेंगे। इसका सारा तेल हम कढ़ाई में इसी तरीके से गिर जाने देंगे। तो फ्रेंड्स, इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे भी हम अच्छी तरह से फ्राई हो जाने देंगे। तो बाकी का बचा हुआ है फ्रेंड्स, हम उसी तरह से इसे भी फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देख सकते हो एकदम मज़ेदार सी क्रिस्पी और ब्रेड की नाश्ता बनके तैयार हो गया है। आज से पहले फ्रेंड्स आप इस नाश्ते को कभी भी बना के नहीं खाया होगा। ये नाश्ता इतना टेस्टी और इतना क्रिस्पी बनके तैयार होता है फ्रेंड। तो एक बार आप मेरे तरीके से इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई करें। आप इसे बच्चों के टिफ़िन में भी बना के दे सकते हैं। आपके घर में जब भी कोई गेस्ट आए तो इस नाश्ते को आप तुरंत से बना के तैयार कर सकते हैं। एकदम नए तरीके की मज़ेदार नाश्ता बन के तैयार हुआ है फ्रेंड। तो फ्रेंड्स, एक बार आप मेरे तरीके से इस लाजवाब नाश्ता को ज़रूर बनाकर ट्राई करें। ये नाश्ता बिल्कुल नया है फ्रेंड्स, इसे हमने ब्रेड और आलू से बना के तैयार किया है। इसे बच्चे और बड़े सभी बहुत पसंद के साथ खाएँगे। तो एक बार आप इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई करें। तो फ्रेंड्स, इसी तरह मैं आपके लिए नई नई सी रेसिपी लेके आते रहूँगी। तब तक के लिए बाय बाय।